दिन की ऊंचाई से फिसलकर बंद हुआ बाजार। इंट्राडे में Nifty mid cap small cap ने रिकॉर्ड लेवल को छुआ, फिर भी सेंसेक्स 307 और निफ्टी 90 अंक चढ़कर बंद होने में कामयाब। बजाज फाइनेंस के खिलाफ rbi का कड़ा एक्शन, दो प्रोडक्ट ई कॉम और इंस्टा ईएमआई कार्ड से लोन पर रोक, गाइडलाइंस हनन का मामला। राजस्थान में बीजेपी ने लगाई चुनावी वादों की झड़ी, संकल्प पत्र में 450 में गैस सिलेंडर से लेकर फ्री स्कूटी का वादा, घोटालों की जांच के लिए एसआईटी का गठन करने की कही बात। उत्तरकाशी टनल में फंसे मजदूरों को निकालने के लिए पांच दिन से कोशिशें जारी। एनडीआरएफ, एसडीआरएफ समेत कई नागरिक सुरक्षा बलों के जवान रेस्क्यू में जुटे। भारतीय अमेरिकी संसद ने यूएसएआईडी से की अपील। america में biden शी जिनपिंग की मुलाकात, दोस्ती बढ़ाने पर हुई बात, लेकिन biden ने जिनपिंग को फिर बताया तनाशा। शी बोले, चीन america या तो दोस्त या दुश्मन। दिल्ली में छठ के लिए यमुना की सफाई जारी। दिल्ली के किनारे अलग से बनाए गए घाट, मंत्री आतिशी ने दिया एक दो दिन में सफाई का भरोसा। वर्ल्ड कप के दूसरे सेमीफाइनल में दक्षिण अफ्रीका की हालत खराब, चौवालीस रन पर गंवाए चार विकेट, बारिश के चलते रुका खेल, फिर शुरू। और खबरों की शुरुआत करेंगे दिल्ली में प्रदूषण की वजह से जो सांसों पे संकट छाया हुआ है उससे। दरअसल delhi ncr में पिछले कई दिनों से प्रदूषण की स्थिति काफी गंभीर श्रेणी में बनी हुई है। इसको देखते हुए यहां पर पिछले 11 दिनों से गैप फोर की पाबंदियां भी लागू हैं। इस समय दिल्ली की अगर हवा की बात करें तो उसमें पीएम 2.5 के साथ साथ पराली और दिवाली के मौके पर हुई आतिशबाजी के केमिकल्स मौजूद हैं। आज सुबह की अगर हम AQI की बात करें तो ओवरऑल जो AQI है वो तीन सौ छियासी बना हुआ है दिल्ली का। इसके अलावा पूसा इस इलाके का AQI फिलहाल 423 है। दिल्ली यूनिवर्सिटी के आसपास का जो इलाका है वहां पर AQI 411 है। नोएडा दिल्ली से सटा हुआ एनसीआर का इलाका, यहाँ का AQI 390 बना हुआ है। कमोबेश इसी तरीके की स्थिति आपको दिल्ली से लेकर एनसीआर तक में देखने को मिल रही है।
जो ग्रैप के नियम हैं उनको जो है ज़मीनी स्तर पे इम्प्लीमेंटेशन के लिए जो है मॉनिटरिंग को और जो है तेज़ किया जाए। चूँकि अपने हाथ में जो अभी है वो है कि जो सोर्सेज हैं उनको कैसे कंट्रोल किया जाए। उस मॉनिटरिंग के लिए आज हमने ये निर्णय लिया है कि एक छः सदस्यीय जो है स्पेशल टास्क फोर्स का गठन किया गया है।
और दिल्ली में सिर्फ हवा में प्रदूषण नहीं है, बल्कि यहाँ पर जो यमुना नदी है वहां भी कम प्रदूषण देखने को नहीं मिल रहा। और इस बीच दिल्ली में chhath puja को देखते हुए यमुना की साफ सफाई का जो काम है वो जोरों शोरों से चल रहा है। दरअसल इस समय यमुना में झाग फैला हुआ है और ऐसे में यहाँ पर जो छठ की पूजा है वो की जानी है। और यमुना की स्थिति देखकर ऐसा बिल्कुल नहीं लगता कि लोग इसमें अर्घ जो सुबह और शाम का होता है वो दे सकते हैं। इसलिए नदी के किनारे एक अलग से जगह बनाई गई है, एक अलग अलग से घाट बनाया जा रहा है जहां पर लोगों के अर्घ देने की व्यवस्था की जा रही है। और क्या व्यवस्था है इसका जायजा लिया हमारे संवाददाता रोहन सिंह ने, आप भी देखिए।
chhath puja में महज दो दिन बचे हैं और मैं इस वक्त नई दिल्ली के यमुना बैंक में हूं, जहां दो दिन के बाद यहां पे भव्य chhath puja का आयोजन किया जाने वाला है। लेकिन आप देख सकते हैं यहां पे जो स्थिति है, पूजा करने लायक तो बिल्कुल नहीं दिख रही है। यहाँ नदी में फूल मालाओं से लेकर पूजा सामग्री से लेकर बाकी तमाम तरह की जो चीज़ें हैं वो यहाँ पे तैरती हुई दिख रही है। मूर्तियाँ लोग अभी भी डाल रहे हैं और तमाम तरह की गंदगी यहाँ पे देखने को मिलेगी। जो दावा किया गया था दिल्ली सरकार की तरफ से कि छठ से पहले जो यमुना बैंक है, घाट है, उसको पूरी तरह से क्लीन कर देंगे, वैसा तो फिलहाल यहाँ पे देखता दिख, बिल्कुल नहीं दिख रहा है। चूँकि यमुना में सीधे छठ का जो अर्घ है वो नहीं दिया जा सकता दिल्ली हाईकोर्ट के नियम के मुताबिक, इसलिए यहाँ पे इस तरह के घाट बनाए गए हैं छठ के लिए विशेष तौर पे। और यहाँ दिल्ली जल बोर्ड की तरफ से जो है ये यहाँ पे पानी डाला जा रहा है ताकि यहाँ पे लोग आ सकें। और यहाँ आप टेंट देख सकते हैं, टेंट यहाँ पे बनाए गए हैं जहाँ पे लोग जो पूजा सामग्री है, हवन है, उस तरह की चीज़ें यहाँ पे करवा सकते हैं। और यहाँ पे व्यवस्था की गई है कि जो बाकी चीज़ें हैं, छठ के जो श्रद्धालु आएंगे यहाँ पे उनकी, उनको कोई दिक्कत ना हो, इसके लिए यहाँ पे व्यवस्था की गई है। तो सीधे भले ही छठ में यमुना में अर्घ ना दिया जा सके, लेकिन यहाँ पे व्यवस्था काफ़ी अच्छी की गई है दिल्ली सरकार की तरफ से। लेकिन उम्मीद ये है कि जो यमुना है, जो क्योंकि यमुना भी बहुत पास है और अभी भी वो पूरी तरह से साफ नहीं हुई है, अभी भी वहाँ पे गंदगी है, तो छठ आते आते उसे भी थोड़ा साफ किया जा सकेगा। कैमरामैन बलबीर के साथ रोहन सिंह, दिल्ली।
और अब बात करेंगे बाजार की, जहां आज बाजार में लगातार दूसरे दिन तेजी रही और इसी तेजी के साथ mid cap small cap index ने इंट्राडे में रिकॉर्ड स्तर छुआ, तो वहीं निफ्टी एनर्जी इंडेक्स में बावन हफ्ते की ऊंचाई पर बंद हुआ। आज सेंसेक्स तीन सौ सात अंक चढ़कर पैंसठ हजार नौ सौ बिरासी पर बंद हुआ, तो वहीं निफ्टी नब्बे अंक चढ़कर उन्नीस हजार सात सौ पैंसठ पर बंद हुआ। मार्केट का पूरा हाईलाइट समझने के लिए चलते हैं यतिन के पास। यतिन, बताएं जरा, यहाँ बाजार तो बिल्कुल team india की तरह मूड में दिख रहा है, पूरे फुल फॉर्म में दिख रहा है।
आ, बिल्कुल, और अगर हम फर्स्ट हाफ की बात करें तो मार्केट बिल्कुल फ्लैट नोट पे खुला, लेकिन दिन चलते चलते हमने लगभग 200 अंक की तेजी निफ्टी पे देख ली। निफ्टी बैंक भी बहुत बेहतरीन तरीके से आपको चलता हुआ दिखाई पड़ा, लेकिन आज थर्सडे था, वीकली एक्सपायरी थी, जिसके कारण आपने पिछले जो आधा घंटा था लास्ट आवर ऑफ ट्रेड, वहां आपने सेलिंग आती हुई देखी। इनफैक्ट तीन बजे के बाद निफ्टी बैंक बिल्कुल फ्लैट हो गया। सेंसेक्स और निफ्टी की बात करें तो यहाँ भी ऊपर के लेवल से प्रॉफिट टेकिंग आपको आती हुई दिखाई पड़ी। और खास करके अगर हम निफ्टी की बात करें तो लगभग 100 110 पॉइंट का डेज हाई से नीचे आपको बंद होता हुआ नजर पड़ा। लेकिन बाजार का एडवांस डिक्लाइन रेशियो बिल्कुल वन इस टू वन रहा। आईटी स्टॉक्स में दमदार तेजी रही, मेटल स्टॉक्स में भी खरीदारी देखने को मिली। तो ओवरऑल बाजार जो है वो तेजी के मूड में ही है, थोड़ी बहुत ऊपर के लेवल पे आपको मुनाफा वसूली आती हुई नजर पड़ी आज के सत्र में।
जी, इस बीच सेक्टर्स और शेयरों का कैसा एक्शन रहा आज?
तो निफ्टी गेनर्स की बात करें तो क्लियरली आईटी स्टॉक्स का आज दिन था। तो हीरो मोटोकॉर्प एक ही ऐसा स्टॉक था जो निफ्टी का टॉप गेनर था लगभग तीन परसेंट की तेजी के साथ, क्योंकि इनकी दिवाली का डेटा बहुत बेहतरीन आया। लेकिन इनको छोड़ के अगर हम देखें तो टॉप पांच गेनर आईटी सेक्टर से ही थे, जैसे TCS, Tech Mahindra, HCL Technologies, इन सभी शेयर्स में आपने लगभग तीन तीन परसेंट की तेजी देखी। इसके अलावा लूजिंग साइड पे अगर आप देखें तो लोअर लेवल से बजाज फाइनेंस में जरूर रिकवरी देखने को मिली, लेकिन Axis Bank, Coal India, Adani Enterprises जैसे शेयर्स में आपने एक से दो परसेंट के आसपास का सेल ऑफ इंटरडे में आता हुआ देखा। मिड कैप गेनर्स की बात करें तो बहुत सारे मिड कैप गेनर्स आज के सत्र में आपको दिखाई पड़ेंगे, खास करके Alok Industries, Sterlite Technologies, Map My India जैसे काउंटर्स में आपने सात से दस परसेंट के आसपास की तेजी देखी। मिड कैप में लूजिंग एंड पे भी आपको काफ़ी सारे नाम मिलेंगे, खास करके कल्याण ज्वेलर्स, यहाँ हमने रिसेंटली देखा है कि यहाँ प्रॉफिट टेकिंग काफ़ी आई है, दूसरे दिन लगातार शेयर नीचे है। इसके अलावा कॉन्कॉर्ड बायोटेक और वेल्सपन इंडिया जैसे काउंटर्स में भी दो से तीन परसेंट की मंदी देखने को मिली। लेकिन आखिर में आईटी गेनर्स की भी बात कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ जबरदस्त तरीके से मिड कैप आईटी में तेजी आती हुई दिखाई पड़ी। कोफोर्ज, एम्फोसिस और एचसीएल टेक जैसे काउंटर्स की बात करें तो पाँच से सात परसेंट के आसपास के गेन्स यहाँ भी आते हुए आपको दिखाई पड़े।
जी, बहुत शुक्रिया तमाम डिटेल्स के लिए आपका यतिन। और इसके अलावा पावर इंडेक्स में जोरदार तेजी जारी है, ऐसा कहना है गोल्डीलॉक्स प्रीमियम रिसर्च के फाउंडर गौतम शाह का। उन्होंने आगे कहा कि एनटीपीसी, जेएसडब्ल्यू एनर्जी और टाटा पावर और सीडीएसएल निवेश के लिए बेहतर हैं, इनमें खरीदारी की जा सकती है।
हमने ये देखा है कि पावर इंडेक्स एक स्ट्रक्चरल बुल ट्रेंड में है। अभी रिसेंट जब करेक्शन भी आई तो पावर स्टॉक्स ज्यादा गिरे नहीं, और जब बाजार चल रहा है तो पावर स्टॉक्स में अच्छी तेजी आ रही है। एनटीपीसी तो हमारा फेवरेट है, मुझे लग रहा है कि एनटीपीसी यहां से भी आपको 30 से 40% की रिटर्न देगी। तो अगर आपने नीचे लिया है आपके व्यूअर्स तो इसको पकड़ के रखिए, आई थिंक लॉन्ग टर्म में ये और अच्छा रिटर्न देगा। जेएसडब्ल्यू एनर्जी हमारा फेवरेट रहा है for a very long time, और मुझे लग रहा है कि यहां से भी सौ रुपए की मूवमेंट जेएसडब्ल्यू एनर्जी में आनी चाहिए। सीएससी एक डार्क हॉर्स है, हो सकता है चल जाए, बट एक अंडर परफॉर्मिंग स्टॉक है। और टाटा पावर तो एवरग्रीन स्टॉक है, आई थिंक यू नो कुछ सोचने की बात नहीं है।
और निवेशकों को अब टाटा ग्रुप की एक और कंपनी में निवेश करने का मौका मिलेगा। इसके लिए टाटा मोटर्स की सब्सिडरी कंपनी टाटा टेक्नोलॉजी का आईपीओ 22 नवंबर को खुलने जा रहा है, जो 24 नवंबर को बंद होगा। इस पर अधिक जानकारी के लिए चलते हैं सहयोगी हर्षदा सावंत के पास। हर्षदा जी, बताएं जरा क्या कुछ डिटेल्स हैं आपके पास?
दो दशक बाद टाटा ग्रुप की एक कंपनी अपना ipo लेकर आ रही है और टाटा टेक्नोलॉजीज के ipo के डिटेल सामने आ चुके हैं। प्राइस बैंड 475 से 500 रुपए प्रति शेयर तय किया गया है। 22 नवंबर को दरअसल ये इशू खुलने वाला है और जी हां, 20 साल बाद टाटा ग्रुप की कंपनी अपना ipo लेकर आ रही है। ध्यान रहे, टाटा टेक्नोलॉजीज टाटा मोटर्स की एक सब्सिडरी है। यहां पर प्राइमरीली एक ऑफर फॉर सेल आएगा। ipo के जरिए करीब 3042 करोड़ रुपए जुटाएंगे, जो ओएफएस ही रहेगा। प्रमोटर्स इसमें अच्छा खासा अपना हिस्सा बेचने वाले हैं। 21 नवंबर को ये एंकर निवेशकों के लिए इशू खुलेगा और 24 तारीख तक, 22 से 24 तारीख तक यहाँ पर रिटेल निवेशक पार्टिसिपेट कर पाएंगे। प्रमोटर्स की हिस्सेदारी यहाँ पर बिकेगी, जहां पर 4.62 करोड़ शेयर प्राइमरीली टाटा मोटर्स ही बेचने वाले हैं। इसके अलावा अल्फा टीसी होल्डिंग और टाटा कैपिटल की तरफ से भी कुछ हिस्सा बिक्री होती दिखाई देगी।
जी, बहुत शुक्रिया तमाम डिटेल्स के लिए आपका हर्षा जी। और अब बात बजाज फाइनेंस की, जिसके खिलाफ rbi ने कड़ा एक्शन लिया है। कंपनी के दो प्रोडक्ट ई कॉम और इंस्टा ईएमआई कार्ड के जरिए लेन देन पर अब रोक लगा दी है rbi ने। rbi का कहना है कि कंपनी ने गाइडलाइंस का पालन नहीं किया है, खास करके इन दो लोन प्रोडक्ट के तहत ग्राहकों को की फैक्ट स्टेटमेंट इश्यू करने नहीं करने और डिटेल लोन के की फैक्ट स्टेटमेंट में मिली खामियों के चलते ये कार्रवाई की गई है। वहीं rbi के एक्शन में आ, कंपनी ने सफाई भी दी है इस पर। उन्होंने कहा है कि दोनों ही लोन प्रोडक्ट के की फैक्ट स्टेटमेंट जारी किए गए थे। और देश में डिजिटल लैंडिंग से जुड़े fraud तेजी से बढ़ रहे हैं, तो सवाल यह है कि आखिरकार डिजिटल लोन लेने में किन बातों का आप ध्यान रखें और इस ट्रैप से आप आ, कैसे बचें। कंज्यूमर अड्डा में करेंगे इस पर चर्चा शाम पांच बजकर संतावन मिनट पर। और अब बात 2024 के सेमीफाइनल की। राजस्थान में 25 नवंबर को मतदान होना है। इससे पहले बीजेपी ने आज अपना संकल्प पत्र जारी कर दिया। बीजेपी ने राजस्थान में सरकार बनने पर सत्ताईस सौ रुपए प्रति क्विंटल पर गेहूं, गेहूं की खरीदारी का वादा किया है। उज्ज्वला लाभार्थियों को 450 रुपए में गैस सिलेंडर के अलावा बेटी के जन्म पर 2 लाख रुपए के बॉन्ड का वादा किया है। बीजेपी मातृत्व वंदना योजना के तहत महिलाओं को 8000 रुपए देगी, तो वहीं राजस्थान में पीएम किसान सम्मान निधि को बढ़ाकर बारह हजार रुपए करने का भी वादा किया गया है। बीजेपी बारहवीं पास छात्राओं को फ्री स्कूटी देगी। गरीब छात्राओं को केजी से पीजी तक का मुफ्त शिक्षा का वादा भी इस पत्र में किया गया है। बीजेपी ने राज्य में घोटालों की जांच के लिए एसआईटी का गठन करने का वादा भी किया। घोषणा पत्र जारी करने के बाद बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने कांग्रेस पर निशाना साधा। आपको बता दें कि इससे पहले कांग्रेस ने भी अपना घोषणा पत्र जारी किया था, जिसमें कई सारे वादे किए गए थे। उसके बाद बीजेपी ने उससे भी बड़े वादों की झड़ी लगाकर अपना आज ये घोषणा पत्र जारी किया।
कांग्रेस पार्टी पाँच बातों के लिए पाँच साल में जानी गई। भ्रष्टाचार, बहनों बेटियों का तिरस्कार, किसानों का तिरस्कार, युवाओं के भविष्य से खिलवाड़ और गरीब लोगों के साथ अत्याचार।
तो वहीं कांग्रेस नेता rahul gandhi आज चुनाव प्रचार के लिए राजस्थान पहुँचे। राहुल जयपुर में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और कांग्रेस नेता सचिन पायलट के साथ आज नजर आए। rahul gandhi ने कहा कि वो ना सिर्फ साथ-साथ दिख रहे हैं बल्कि एकजुट हैं भी। rahul gandhi ने राजस्थान में चुनाव जीतने का दावा भी यहां से किया।
एक साथ नजर नहीं आ रहे हैं, एक साथ हैं, एक साथ रहेंगे और कांग्रेस पार्टी यहाँ स्वीप करके चुनाव जीतेगी। धन्यवाद।
और राजस्थान में किसका पलड़ा है भारी और किसके वादों में है यहाँ ज्यादा दम, आज चुनाव अड्डा में इसी पर करेंगे बड़ी चर्चा शाम सात बजकर संतावन मिनट पर। फिर आपका स्वागत है। america के सैन फ्रांसिस्को में चीन और राष्ट्रपति शी जिनपिंग और अमेरिकी राष्ट्रपति joe biden की मुलाकात हुई। चार घंटे से, घंटे से भी ज्यादा देर तक इन दोनों की मुलाकात चली। जिनपिंग ने कहा कि चीन की america को दबाने या फिर उसकी जगह लेने की कोई मंशा नहीं है, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि दोनों ही देश या तो दोस्त रहेंगे या फिर विरोधी। वहीं biden ने कहा कि जिनपिंग से कई अहम मुद्दों पर अच्छी बात हुई, लेकिन वो अभी भी शी जिनपिंग को एक तानाशाह ही मानते हैं।
We're reassuming military to military contacts, direct contacts. As a lot of you press know, follow this, that's been cut off and it's been very worrisome. That's how accidents happen, misunderstandings. So we're back to direct, open, clear, direct communications on a, on a, ba- on a direct basis. Vital miscalculations on either side can, are, can cause real, real trouble with a, with a, a, a country like China.
और अब बात उत्तरकाशी की, जहां जिंदगी बचाने की जंग अभी भी जारी है। यहां पर टनल में फंसे 40 मजदूरों को 5 दिन के बाद भी बाहर नहीं निकाला जा सका है। अभी तक 100 घंटे से ज्यादा यहां पर बीत चुके हैं और उनके रेस्क्यू ऑपरेशन में एनडीआरएफ, एसडीआरएफ समेत कई नागरिक सुरक्षा बल, इसके अलावा थाईलैंड और नॉर्वे की एक्सपर्ट टीमें भी लगी हुई हैं, पर कोई भी सफलता अब तक हाथ नहीं लग पाई है। इस बीच भारतीय मूल के अमेरिकी सांसद ने United States Agency for International Development से इस रेस्क्यू ऑपरेशन में मदद करने की अपील की है। दरअसल उत्तरकाशी में रविवार को एक निर्माणाधीन टनल गिर गया, जिसमें 7 अलग-अलग राज्यों से आए 40 मजदूर इसमें फंस गए और वो अभी भी इसमें फंसे हुए हैं। और अब बात करेंगे cricket वर्ल्ड कप की।
आज साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बीच वर्ल्ड कप 2023 का दूसरा सेमीफाइनल मुकाबला खेला जा रहा है। साउथ अफ्रीका ने टॉस जीतकर बैटिंग करने का फैसला किया है। कोलकाता में हो रहे इस मुकाबले में दोनों ही टीमें दो-दो बदलाव के साथ उतरी है। अब तक इस वर्ल्ड कप में साउथ अफ्रीका टीम ने शानदार खेल दिखाया है। वर्ल्ड कप के इतिहास में साउथ अफ्रीका को चोकर्स का टैग मिला है। ऐसे में आज होने वाला ये मैच साउथ अफ्रीका के लिए इतिहास को बदलने वाला हो सकता है। तो वहीं ऑस्ट्रेलियाई टीम शानदार फॉर्म में है। ऑस्ट्रेलियाई टीम को हराना अफ्रीका टीम के लिए आसान नहीं होने वाला है और इसी मैच में जो भी टीम जीतेगी आज, उसका 19 नवंबर को मुकाबला भारत से फाइनल्स में होगा। तो वहीं वर्ल्ड कप 2023 से पहले सेमीफाइनल में भारत ने न्यूजीलैंड को हराकर फाइनल में अपनी एंट्री कर ली। 12 साल के बाद भारत मजबूत बल्लेबाजी, दमदार गेंदबाजी के दम पर वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुंच चुका है। मुंबई में खेले गए इस मुकाबले में टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए भारत ने तीन रनों का एक विशाल स्कोर बनाया। इस स्कोर को विराट कोहली का पचासवां वनडे शतक और श्रेयस अय्यर की सेंचुरी भी इस स्कोर में शामिल रही। इसके बाद मोहम्मद शमी ने घातक गेंदबाजी करते हुए सात, बुमराह ने एक, कुलदीप ने एक विकेट झटक कर न्यूजीलैंड को 327 रन पर ऑल आउट कर दिया। अब भारतीय टीम 19 नवंबर को अहमदाबाद में फाइनल्स खेलेगी। तो वहीं भारत की इस जीत के बाद देश भर में जश्न का माहौल देखा गया। जगह जगह क्रिकेट प्रेमियों ने पटाखे चलाए, अपनी खुशी का इजहार किया, तिरंगा लहराकर इंडिया इंडिया के नारे भी लगाए। भारत की जीत पर पीएम मोदी समेत कई दिग्गजों ने बधाई भी दी। और इस बार trade fair में यूपी पवेलियन में जय श्री राम के जयकारे लग रहे हैं। ram mandir की थीम पर सजा ये पवेलियन लोगों का ध्यान अपनी ओर खींच रहा है। यहाँ का जायजा लिया हमारी संवाददाता दीपाली नंदा ने।
दिल्ली में चल रहे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले में जिस जगह मैं आई हूँ ये है उत्तर प्रदेश का पवेलियन और आप मेरे पीछे देख रहे हैं ram mandir की झलक। 22 जनवरी को ram mandir का उद्घाटन होना है और उसकी एक झलक इस बार अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला में लोगों को दिखाई जा रही है और यहाँ पर काफी अट्रैक्शन लोगों के बीच में इस पवेलियन को लेकर दिखाई दे रहा है। जो लोग अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला में आ रहे हैं वो जरूर विजिट कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के इस पवेलियन को, क्योंकि ram mandir का इंतजार अयोध्या में हर कोई कर रहा है और उसकी एक झलक अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले में देखने को मिल रही है। आप देख सकते हैं कि जो इस बार व्यापार मेले की थीम है वसुधैव कुटुंबकम, यानी यूनाइटेड बाय ट्रेड, उसे ram mandir के जो स्ट्रक्चर बनाया गया है उसके नीचे डिस्प्ले किया गया है। साथ ही साथ वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट को भी यहाँ पर बखूबी शोकेस किया गया है और लोग यहाँ पर जो आ रहे हैं इसको जरूर विजिट कर रहे हैं। सर, अयोध्या में 22 जनवरी को आप हनुमान, अ, ram mandir के हमें दर्शन होंगे और यहाँ पर एक झलक दिखाई दी है, क्या बोलना चाहेंगे?
ये ram mandir के स्ट्रक्चर पे ही बना हुआ है। जय श्री राम।
बिल्कुल, जय श्री राम। यहाँ पर जो लोग आ रहे हैं, मैं एक चीज नोटिस कर रही थी कि जब भी वीडियो बना रहे हैं, सेल्फी खींच रहे हैं, तो जय श्री राम बोलना नहीं भूल रहे हैं। आप बताइए, आपने देखा कैसा लग रहा है?
ये अच्छा है बहुत।
अच्छा, बिल्कुल। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो लोग आ रहे हैं वो जय श्री राम बोलते हुए नजर आएंगे। बिल्कुल, आप बताएं सर, यहाँ पर 22 जनवरी को अयोध्या में ram mandir का उद्घाटन होगा, लेकिन यहाँ पर एक झलक उसकी दिखाई दी है, क्या कहेंगे आप?
मैं इसको बेहतरीन कहूँगा, अद्भुत कहूँगा और ये राष्ट्रहित में और हिंदू साहित्य के लिए बहुत बढ़िया रहेगा। और मैं जब भी, भी कोई भी एंट्री करे तो यहाँ पे आप भी बोले, मैं भी बोलूँगा जय श्री राम।
बिल्कुल, तो
बोलना है जय श्री राम।
तो जय श्री राम से गूंजता हुआ ये उत्तर प्रदेश का पवेलियन दिखाई दे रहा है। दीपाली नंदा, दिल्ली।
और अब बात करेंगे हमारे खास कार्यक्रम मिशन स्वच्छता और पानी की। इस खास पेशकश में आज हम आपको त्रिची में रहने वाले कमलम की एक प्रेरणादायक कहानी दिखाने जा रहे हैं। कम्युनिटी टॉयलेट के साथ एक साधारण सैलरी वाली महिला से लेकर एक ट्रेनर और एक आध्यात्मिक लीडर बनने तक कमलम की यात्रा समाज में बड़े बदलाव का एक सबूत है। यही नहीं, उन्होंने ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए समान अवसरों और अधिकारों के लिए भी एक मुहिम छेड़ रखी है।
வணக்கம். என் பேர் வந்து கமலா.
नमस्ते, मेरा नाम है कमलम और मैं एक ट्रांसजेंडर हूँ।
நான் ஒரு திருநங்கை.
मुझे 15 साल की उम्र में ही एहसास हो गया कि मेरी असली पहचान क्या है।
என்னோட பருவ காலத்தில் சொல்லப்போனாக்கா நான் வந்து பதினஞ்சு வயசுலேயே ஒரு திருநங்கை ஆகிட்டேன். பண்ண முடியாது.
मैंने अपनी शिक्षा 8वीं कक्षा तक पूरी की है।
என்னோட படிப்பு எல்லாமே எட்டோட முடிச்சிட்டேன்.
स्कूल खत्म होने के बाद मैंने शास्त्र और धार्मिक संस्कृति के बारे में पढ़ाई की है और अब मैं मंदिर में अनुष्ठान करती हूँ।
முடிச்சுட்டு பாடம் கற்றுக்க போனேன், சாஸ்திரம் கற்றுக்க போனேன். அப்போ கற்றுக்கிட்டு இப்போ நான் கோவிலில் பராமரிச்சுட்டு இருக்கேன்.
इसके अलावा स्वच्छ भारत अभियान के एक हिस्से के रूप में समाज सेवा भी करती हूँ।
இருந்தாலும் கோயிலில் கிட்ட இருக்க பொது சுகாதாரத்துலையும் கொஞ்சம் கலந்து சேவை செஞ்சுக்கிட்டு இருக்கேன். என்னால் முடிஞ்ச ஹெல்ப் எல்லாம் மூலமாக நான் பண்ணிக்கிட்டு இருக்கேன்.
अपनी तरफ से जितना हो सके मैं करती हूँ। मैंने काफ़ी सारे प्रयास किए।
அதாவது அப்ளிகேஷன் முதல்ல வந்து ஒரு அப்ளிகேஷன் கொடுத்து வேலைக்கு தான் நான் காத்திருந்தேன்.
रोजगार कार्यालय में मैंने एक प्रार्थना पत्र जमा किया क्योंकि वहाँ नौकरी के लिए कोई विशेष शर्तें नहीं थी।
எம்ப்ளாய்மெண்ட் ஆஃபீஸில் வந்து இந்த வேலை அந்த வேலைன்னு சொல்லல, பொதுவாக வேலைக்கு வந்து பதிவு அப்போ வைகுண்ட ஏகாதசி வருஷம் வருஷம் வரும்.
इस बात का हर साल वैकुंठा एकादशी के अवसर पर विज्ञापन दिया जाता है। मुझे उसी से पता चला था। मैं तमिलनाडु में पहली ट्रांसजेंडर सैनिटेशन वर्कर हूँ।
வருஷம்
कमलम, ऐसे ही मेरा नाम लिखा गया।
வந்துச்சு.
हमारे आसपास साफ सफाई का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। आज भी घरों में शौचालय की कमी है। हमें ध्यान रखना चाहिए कि ये शौचालय साफ रहे और दूसरों को इनकी महत्व के बारे में जागरूक करे। हमें वो पहचान और अधिकार प्रदान करे जिसके हम हकदार हैं। यदि सफाई की सरकारी नौकरी दी जाए तो हम इनकार नहीं करेंगे। बस एक बार नौकरी देकर तो देखिए।
और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही, लेकिन खबरों पर लगातार अपडेट के लिए आप बने रहें CNBC Awaaz के साथ। नमस्कार।